भगवान श्री स्वामी नारायन ना भक्त रतनो भाग 3 प्रक्रण 4 पिठवा जालना देवशी लुहार मा, मने भाथू करी आप, मारे संग बेले गडड़ा जाऊंँ छे पिठवा जालनो आ लुहार युवक देवशी स्वामी नारायननो सत्संगी थयो अने आखा कुटुम मा विरोध जाग्यो, माता पिताने पुत्र उपर सहजे लागनी होय, पन कुटुम बहळुवतुं बदा शक्ति पंथी उपासको अता, सव नो एक सूर पड़ेओ, कि देवशी नो सत्संग मुकाववो आ लुहार कुटुम मा एक मारगी बावो रहतो, व्यसनों मा चक्चूर, भक्तिनू नाम नहीं, नहवा धुवानू अठवाडिये एकादवार बनी जतुं आखो दिवस मलक नी वातो मांडे, पोता नी डमफा सांके, बोला लोकोंने भर्मावे, घर माज पड़ेओ पात्रिव रहे, बैराओ एनी सेवा करे, होको भरी दे, अफिन घोली दे, गांजो तैयार करी दे देवसी लुहार ने नान पन थी स्वामी नारायनना संतो मलया, तेमनी वातो सांबली तेने संत असंतनी परक लादी हती, इरोज स्नान पूजा पाट करे, पवित्र पने रहे, डुंगली लसनने अडे पन नहीं, नीडर पने धर्म नियमनू पालन करता देवसी ने जोई, प्रथम तो बावाना रदयमा तेल रेडायूं, तेने घरना सवने साचु खोटूं समझावी भर्मावया, ने गमेते उपाये देवसी सत्संग मुके इवा उपायों शरू करया, बावाना आदेश थी, घर परिवारना बधात सब्यों देवसी ने हैरान करवाला गया, कार परिवायों नी वच्चे देवसी लुहारे सत्संग शीर साटे जालवयो, घरे जमवामा जानी बुजी ने तेने डुंगली लसन पीरसाता, तेम छता मुंगे मोहे देवसी भगवानने संभारी, फक्त रोटलोने छास जमीने उबो थेई जतो, बावा जी ये नक्की कि हूँ आनो सत्संग छोड़ावू, तोज खरो, घरना सवने अनवा धर्म स्वामी नारायन प्रत्य सूख हती, इतले बावाना पासा सवला पड़वा लागया, पहला तो खावा पीवा मा देवसी ने कनड़ गत्थ थी, पन हवे तो बधाज तेनो तिरस्कार करता थाया, अरे छेवटे गाळो अपशब्दोंने मार पन पड़वा लागयो, बावो पोते चिप्यानो मार मार वाला लागयो, देवशी भक्त तो जेम मार पड़े, तेम स्वामी नारायन, स्वामी नारायन भजन करता, बब्बे तरंतरन दिवस सुधी थांबले बांदी ने मारे, पन देवशी भक्ते बजन छोड़ियू नहीं, आवा भक्त नो द्रोह भगवान केम सहन करी शके, थोड़ा जवखत मा अचानक बावाने माथा मा घण ना घा पड़े एवी वेद ना उपड़ी, घणी दवाओ करी, पन शांती थाई नहीं, बावो माथु पछाडी राडो पाड़वा लागयो, एना शीश्यों एने अम्रेली लेई गया, वैदे कान मा दवा नाखी, इतले एना कान मा थी त्रण बगाई निकली, अनि शांती थेगी, पाचा पिठवा जाड़ावया, बावे गाम मा पग मुक्यों कि तरतज फरी थी माथानो सकत दुखावो शरू फरी अम्रेली जैने पिला वैदनी दवा करावी, पड़ दर्द हट्यू नहीं, पची बगसराना वैद पासे गया, त्यां दर्द दूर थेओ, पंदर दिवस त्यांज रया, तल भार दर्द रहू नहीं, आथी पिठवा जाड़ावया, नि वड़ी पाचू दर्द शरू असा यह पीडा थवा लागी, एने हवे चोक्कस खात्री थेगी हती, कि देवशी ने दूख दिधू, एनी आ हाय लागी छे, ए पची ये बावो पिठवा जाड छोड़ी, वैलो उठी भागी गयो, देवशी लुहार एक वार संग साथे गढ़डे गया, पांच दिवस्त त्या रोकाया, ने श्री हरी ना दर्शन समागम नो खूब लाब लिदो, श्री हरी तो अंतर्यामी, तेमने देवशी लुहार नी सामे द्रश्टी करी, नजीक बोलाव्या, ने कहूं, शूँ भगत, हवे सुखिया चोने, महराज, बावानो दूख टलेउं, पन परिवार मा चालीस मनुष्यों मा हूं एकलोत सत्संगी छूँ, श्री हरी कहे, हवे एपन सत्संगी थशे, तमारी भेला भगवान रहशे, ने बधी वाते रक्षा करशे, रजाले देवशी भगत, संग साथे चालवा लागया, ते नजर सामे श्री हरी नी मूर्ती साथे ने साथे जनाई, संग ना कुलाहल थी अलगा रहवा, ते वो आगल उतावले एकला चालवा लागया, किटलाक ने थवूं कि देवशी ने घरे सत्संग न थी, इटले मुझवण मा आशे, एम विचारी देवशी भगत ने सहानु भूति थी कहवा लागया, बगत मुझावू नही, संग मा साथे रहो, आनंद करो, देवशी भगत कहे, मारे कोई मुझवण न थी, अंतर मा लिला लहर छे, मारा महराजी केवी मुटी महर करी, कि हुँ दर्शन करी छिल्ले निकलेो, त्यारे राजी पानो ओग वालेो, पोतानी मूर्ती अखंड साथे रहे शे, इवो कौल आ पयो, ते मारे तो भूख तरस के थाग बधू विशारे पडियों छे, आ मूर्ती साथे छे, ते आनंद थी मार्ग कपाई छे, भेगो चालूं तो अलक मलकनी वातों थाए, ने मूर्ती नों सुख चालियों जाए, माटे उतावलों चालूं छूं, जे मूर्ती महमुनी ना ध्यान मना आवे, ते देवशी लुहार ने सहज सिद्ध थाई गई, वच्चे दामनगर गा में संगे रातरी रोकान करियों, त्यारे देवशी लुहार सौथी जुदा, फली मा पछेडी पातरी पलाठी वाली ने बैसी गया, आखी रात मूर्ती ना दर्शन करतां माला फ पीठवा जाला मा पोताने घर आंगने पग मुक्यो, त्यारे तेमने अनुभविऊं के श्री हरी पोतानी पहला घरे पहुची गया छे, तेमनी माये आज सुधी क्यारे मीठो आवकार के हेताल वाने उच्चारी नौती, ते देवशी ने जोता वेत दोड्या ने सामा आव पछी ने वार्णा लेवा लागया, पछी तो घरमा सव ने सतसंग थायो, रसुडामा जे कई जुना वासनों हता, ते बधा काडी नाख्या, डुंगली लसन घरमा थी निकली गया, देवशी भक्त ने कंसार राधी ने जमाड़यो, श्री हरी ए केवो जादू करयो, के दे मज आखा परिवार ने सतसंग थायो, पछी आ लुहार परिवार आमबागा में रहवा गयो, देवशी भक्त ने कथा वार्ता नुँ अंग, श्री हरी ना महिमा नी अदभुत वातो करे, संत समागम नो महिमा कहे, जीवन शुद्धी नी वात द्रढ़ावे, आम सचोट देशापी ने तेमने घणा ने द्रढ़ निष्ठावान सतसंगी करया, एमना कुटूंबी करसन लुहार ने वातो करी, वैराग्यनों रंग चड़ावे, ने साधू थवा गटडे मोकलया, देवशी भक्त ना पतनी, तेमज पुत्र परिवार मा पन एवो सतसंग थायो, श पहलाना सतसंगी ने तेड़ी जैये शिये, अथवा अमुक दिवसे, अमुक सतसंगी ने धाममा तेड़ी जैशूं। विमान मा बैसारी ने चालया, विमान तेमना खेतर पर थी श्री हरिये चलावियों, देवशी भक्ते जोयूं, तेमने महराज स्वामी तथा मुक्तों ने वंदन करया, ने कहूं, महराज बहुत दया करी, पन रेठा घरे थी उपाड़यों दयालू, हूं होत तो तमारी आस वासना करतने, दाडिया देवशी भक्तनू आम एकलू रटन सांबली कहवा लागया, बाभा एकला एकला शूं बको छो, देवशी भक्त कहे, महराज कलाने धाम मा तेडी जाई शे, ति दर्शन देवा विमान अहीं उतारियों छे, लोको कहे, विमान केउने वात किवी, भ बाभा ने हवे बक्वा चालू थयो लागे शे, थोड़ी वार थाई, त्या पोत्रो घेर थी, दोर्तो दोर्तो आवी ने, छेटे थी कैवा लागयो, बाभा, दोडो, मारा बापा दे मुकी गया, आसांबली दाडियाने विश्वास बैठो, कि बाभा ने निरावरण द्र थे गई शे, निंदन काम अधुरू मुकी बधा घरे आव्या, देवशी भक्ते दिकरो धाम्मा गयो, ते निमित्ते हरकनी हेली करी, साकरवेंची, ने साथ दिवस धून कीर्तन माड्या, गढड़े थी संतोंने बुलावी, नेत नवी रसोई जमाडी त्रुप्ट कर्या, आमबा गामना मेग जी भाई सत्संगी हता, तेमने श्री हरी तेडवा आव्या, ते पुर्वे देवशी भक्तने दर्शन दईने कहेलूं, के आँठ दिवस पची मेग जी भाईने तेड़ी जवाशे, देवशी भक्ते मेग जी भाईने आ वातनी जान करी दिधी, ते तो राजी राजी थे गया। श्री हरी अने स्वामी आंठ दिवस पची पधार्या ने तेमना माता पिताने दर्शन दई कहुँं। में एक जिने तेडवा आव्या शिये। तेवों कहे, महराज सुखे थी तेड़ी जाओ, अमने देवशी भक्ते एवुँ गिनान करावियू शे के आ लोकनु सुख फीफा लागे शे। एक वार आंबा गाम मा नित्यानंद स्वामी बिमार पड़या। ए बिमारी मा देवशी भक्ते तेमने एक बक्रीनों दूद दवा तरीके पायूं। देवशी भक्तने एवो महिमा के व्रुक्षो पशुओ वगेरे नाना मूटा जीवोना फल दूद वगेरे प्रगट भगवान के भगवानना संतना उप्योग मा आवे तो तेनी सद गती अवश्य थाय छेज। अने आश्चर्य छे कि ए बक्रीनों ज्यारे अंतकाल आवे हो त्यारे श्री हरी तेने तेडवा आवे हाता तेनी प्रतिती घणाने थेईयती। देवशी भक्तना ग्नाती भाई मेग जी भरभीड गामे रहता। तेमने मारगी पंथना बावाने गुरु करेला। ते बावो तेमना घरेज रहतो। सव तेनी सेवा करे। देवशी भक्ते आवाज जाने तिथी तेमने करेूं। भाई, स्त्रीनों संबंध राखे एवाने गुरु न करिये। वली पोते व्यसन करता होई, ते बीजानों शू सारू करे। एवाना संग्थी जरूर भूंडू थाए। जेम कालियूं एटले के अफीन पैठूं ने काल जू वटले, एम बावो पैठों ने घर वटले। मेग जी कहे, बावो तो सिद्ध पुरुष्चे, कि तलाईने परचा पुरेशे, तमारा गुरु परचा आपेशे? अमारा गुरु जीवननी बदियों दूर करेशे। मनाये? छा मैना पछी मेग जीनी स्त्रीने लईने पेलो मारगी बावो भागी गयो. ते खूब शोधवा छतां क्या एपत्तो पड़ेओ नहीं? एक वार आबा गामने पादर शेत्रुन जी नदीमा तेनो गुरु ने तेनी स्त्री बनने बैठा आता. मेग जी एम ने जोया ने गुरु ने मारवा लाकडि उगामी ने कहवा लागयो. शू करू? आतो गाए रतन गळियों शे ने जो बीजो कोई होत तो राई राई जिटला कटका करी नाखू? ते वखते देवशी भक्त नदिये नाहवा गया आता. तेमने आ मामलो जोयो. ते वो त्या गया ने प गयो हतो? ते आज हाथ हावेओ छे, पन शूं करू? गाए रतन गळियों शे. देवशी भक्त कहे, मेगजी आ गाए नहीं, आतो फाटेल आखलो शे. माटे दे धबेलामा, नही तर वली बीजू रतन गळ शे. पाखंडी गुरू ओ आमज भोळा ने भर्मावता होई शे. निष्ठाना बढ़ थी, ढोंगी धुताराओने खुला पाड़या हता. किटला इनने शुद्ध निष्ठा करावी, प्रगटमा जोड़या हता. देवशी भक्तने अक्षर ब्रह्म गुणातितानंद स्वामी साथे खूब हेत अतु. तेवु स्वामी ने गुरु तरीके मा अने स्वामी नो पड़यो बोल अद्धर जिलता. सम्वत उग्णिस्टो सोल ना जेट सूद एकादशी नो भीम एकादशी नो समयो करवा, पिठवा जार्थी खिमा भै डोबरिया, तथा देवशी भक्त संग लहिने आव्याता. समयो पूरो थयो अने हरी भक्तों वेराव पिठवा जार्णों संग पोताना गाम पोंची गयो, परंतु देवशी भक्त गुणा तितानंद स्वामी नो समागम करवा, जुना गड रोकाई गया. एक दिवस गुणा तितानंद स्वामी पाट उपर बैसी ने वातो करता हता, ते वक्ते सभामा देवशी भक्त बैठा पाटा, तेमने जुई गुणा तितानंद स्वामी ये पुछिऊं, देवशी भक्त, हर वक्ते तो तमों समय यो करी ने उतावला उतावला चाल्या जाओ छो, ने आ वक्ते केम रोकाई गया, तेमने हाथ जोडी ने कहिऊं, स्वामी, मारो भत्री जो खोडो छे, तेने पत करवूं, काईक दया करो, तो तेने सारू थे जाए, ते सांबली गुणा तितानंद स्वामी ये कहिऊं, तमने महराजनी मुर्ती अखंड देखाई छे, तेथी तमों काई चिन्चो तो पन तेने सारू थे जशे, देवशी भक्ते कहिऊं, स्वामी, मने तो महराज गुणा तितानंद स्वामी ये हसी ने कहिऊं, आपना कोठार माथी अरीठा लावी ने तेनु फीन काडी ने तेने हाथे पगे चोपडो, इटले तेने सारू थे जशे, तमे तेने घोडे नाखी ने लाव्या शो, पन ते तेनी मेले चाली ने घेराव शे, गुणा तिता तितानंद स्वामी नी आगना प्रमाणे अरीठा लाईने तेनु फीन काडियू, अने ते तेना हाथे पगे चोपडियू, सवारे जोयू, तो हाथ पग पहला जिवा हता तेवा थे गया, आजोई देवशी भक्तने आश्चर्य थेऊ, तेमने लागियू, कि आमा कोई दव बानी कारी नथी, पन गुणातितानंद स्वामी ना आशीरवादनुज भल शे, मूटा पुरुष्णा वचन अने तेमना वचन मा द्रड श्रद्धा, तेनु सामर्थ्य घणू शे